Hey everyone, welcome back to my channel annu miss. I am anuradha और आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं bsc forestry के बारे में। एक्चुअली ये video आप लोगों के ही कमेंट पे बनी है। कई सारे बच्चों की ये डिमांड थी कि bsc forestry क्या होता है, इसकी डिटेल्स पे एक video बनाएं, तो इसीलिए आज की video है उन्हीं बच्चों के लिए। सो चलिए फ्रेंड्स, video शुरू करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स हमारा आज का टॉपिक है bsc forestry. bsc forestry क्या होता है, पूरे पॉइंट वाइज जो है हम लोग इसकी पूरी डिटेल्स जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि bsc forestry जो होता है ये क्या होता है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बीएससी जो है अलग-अलग फील्ड में होता है, अलग-अलग सब्जेक्ट से होता है। लाइक अगर हम बात करें बीएससी मैथ से होता है, अगर आप मैथ से करना चाहें तो, या फिर अगर आप बायो से करना चाहते हैं तो बीएससी बायोलॉजी से होता है। अगर आप कंप्यूटर साइंस से करना चाहते हैं तो बीएससी कंप्यूटर साइंस से भी होता है, एग्रीकल्चर से भी होता है। ऐसे कई सारे सब्जेक्ट होते हैं जिससे कि बीएससी होता है। वैसे ही एक और फील्ड होता है फॉरेस्ट्री। अगर आप bsc forestry से करना चाहते हैं तो फॉरेस्ट्री से भी आप बीएससी में अपना ग्रेजुएशन कर सकते हैं। अब हम लोग जान लेते हैं कि फॉरेस्ट्री आखिर होता क्या है, इसमें क्या चीज़ें आपको पढ़ाई जाती हैं। तो फॉरेस्ट्री जैसा कि नाम से ही क्लियर है, फॉरेस्ट से रिलेटेड है, यानी कि वनों की देखभाल करना, उसे विकसित करने का जो विज्ञान होता है उसे ही फॉरेस्ट्री कहा जाता है। तो bsc forestry में आपको टोटली जो है फॉरेस्ट के बारे में बताया जाएगा कि वनों को कैसे देखभाल करना है, वनों को कैसे बचाना है, वनों के बारे में पूरी डिटेल्स जो है आपको इसमें बताया जाएगा। तो bsc forestry जो है इसमें आपको फॉरेस्ट का जो है अध्ययन कराया जाएगा। तो ये तो हो गया bsc forestry के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि bsc forestry क्या होता है। अब एक एक पॉइंट जो है इसके बारे में हम लोग डिटेल्स जानेंगे। देखिए सबसे पहले हम लोग इसके टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं कि ये कोर्स जो है यानी कि bsc forestry से अगर आप करते हैं तो कितने टाइम में ये कंप्लीट होगा। तो बीएससी जो है अलग-अलग सब्जेक्ट से होता है। तो जो आपके अलग-अलग सब्जेक्ट होते हैं, कोई सब्जेक्ट जो है थ्री ईयर में कंप्लीट होता है बीएससी और कोई जो है फोर ईयर में कंप्लीट होता है। मिनिमम जो इसका टाइम ड्यूरेशन होता है, अ, बीएससी का, जो कि आपका ग्रेजुएशन है, ये थ्री ईयर का होता है और मैक्सिमम फोर ईयर का होता है। तो कुछ ऐसे फील्ड हैं जो कि फोर ईयर में कंप्लीट होता है और कुछ ऐसा फील्ड है जो कि थ्री ईयर में कंप्लीट होता है। लाइक अगर आप मैथ से करते हैं तो ये थ्री ईयर में कंप्लीट हो जाता है, बायोलॉजी से करते हैं तो ये भी आपका थ्री ईयर में कंप्लीट हो जाता है। यहीं पर अगर आप bsc forestry से करते हैं तो ये आपका थ्री ईयर के बजाय फोर ईयर में कंप्लीट होता है। इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो फोर ईयर है। किसी किसी कॉलेज में जो है ये सेमेस्टर वाइज होता है और किसी किसी में एनुअल होता है, यानी कि जो इसका एग्ज़ाम होता है वो अगर सेमेस्टर वाइज हो रहा है तो छः छः महीने पर एग्ज़ाम होगा, अगर एनुअल होता है तो साल भर पर आपका एक बार एग्ज़ाम होगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपके कॉलेज का क्या रूल है, सेमेस्टर वाइज है कि एनुअल है।
चलिए एलिजिबिलिटी की बात करते हैं कि इसकी क्या योग्यता है। अगर आपको bsc forestry में एडमिशन लेना है तो एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो इसकी योग्यता होनी चाहिए टेन प्लस टू। अगर आप टेन प्लस टू पास हैं तो उसके बाद जो है आप जानते हैं कि ग्रेजुएशन कर सकते हैं। टेन प्लस टू के बाद ही ग्रेजुएशन होता है, तो bsc forestry भी आपका एक ग्रेजुएशन है, तो आप जो है bsc forestry में एडमिशन ले सकते हैं। किसी किसी कॉलेज का ये रूल होता है कि जो है वहाँ पर 50% मार्क्स मांगता है इंटरमीडिएट में, पर ये हर कॉलेज में नहीं होता है, कहीं कहीं पर होता है कि इंटरमीडिएट में 50% मार्क्स जो है मिनिमम होने चाहिए। चलिए एडमिशन की बात करें कि एडमिशन इसका किस टाइप से होता है, तो एडमिशन इसका दो तरीके से होता है, एंट्रेंस के आधार पर होता है और मेरिट बेस पे भी होता है। एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू अगर आप जो है इसमें एडमिशन लेते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद जो है आपको bsc forestry में एडमिशन मिलेगा। दूसरा तरीका ये है कि इंटर के जो मार्क्स होते हैं उसके आधार पर आपको जो है इसमें एडमिशन मिलेगा। तो किसी कॉलेज में जो है, अ, इंटर के मेरिट के बेस पर आपको एडमिशन मिलता है और किसी कॉलेज में एंट्रेंस के आधार पर जो है आपका, अ, bsc forestry में एडमिशन होता है। तो ये दो तरीके होते हैं। फीस की बात करें तो फीस भी आपका ये वैरी करता है कि कॉलेज कैसा है, यानी कि कॉलेज पे डिपेंड करेगा आपकी फ़ीस। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं तो आपकी फ़ीस कम लगेगी, पर यहीं पर अगर आप प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं तो वहाँ पर फीस जो है गवर्नमेंट की अपेक्षा ज़्यादा लगेगी। तो एक एवरेज फ़ीस की अगर बात करें तो एवरेज फ़ीस जो है इसकी आपके पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार तक एनुअल लग सकती है इसकी फ़ीस। यहाँ पर जो फ़ीस है ऐसा नहीं कि केवल ये एकदम फिक्स फ़ीस है और यही इतना ही लगनी है, इससे कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है थोड़ा बहुत। यहाँ पर जो एक एवरेज फ़ीस है वो हम आपको बता रहे हैं। सैलरी की बात करें कि सैलरी इसमें कितनी मिलेगी, अगर आप bsc forestry से कर लेते हैं उसके बाद अगर आप जॉब के लिए जाओगे तो आपको एक एवरेज सैलरी जो मिलेगी वो तीस से पैंतीस हज़ार की एवरेज सैलरी जो है आपको मिलेगी। जैसे ही आपका पाँच छः साल एक्सपीरियंस हो जाएगा उसके बाद आपकी सैलरी बढ़ भी सकती है, पैंतालीस से पचास तक भी जो है आपकी जा सकती है। अगर एनुअल की बात करें यानी कि जो इसका पैकेज है वो पाँच से छः लाख का भी पैकेज जा सकता है। तो ये भी डिपेंड कर रहा है कि आप किस टाइप के कंपनी में जॉब कर रहे हैं, किस टाइप की पोस्ट पे जॉब कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है आपकी सैलरी पर प्रभाव डालेगा। तो आप कहाँ पर जॉब कर रहे हैं, किस एरिया में जॉब कर रहे हैं, किस पोस्ट पे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी। तो ये सैलरी हो गई। और उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम देख लेते हैं कि कुछ एंट्रेंस एग्जाम होते हैं जिसके थ्रू आप जो है इसमें एडमिशन ले सकते हैं, जैसे कि I C A R A I E E A, ये आपका एक एंट्रेंस एग्जाम हो गया, या फिर ओ यू ए टी, ये भी आपका एक एंट्रेंस एग्जाम हो गया, के सी ई टी हो गया, M H T C E T, ये भी आपका एक एंट्रेंस एग्जाम हो गया। ये कुछ ऐसे एंट्रेंस एग्जाम है जिसके थ्रू जो है आपका bsc forestry में एडमिशन हो सकता है अगर आप ये एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई करेंगे तो। और कोशिश कीजिएगा, जहाँ तक मेरा मानना है कि अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से जाते हैं तो आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगा, आप एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही जाएँ तो आपके लिए अच्छा होगा। तो कोशिश आप कीजिएगा एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई करने की। वैसे तो अगर आप चाहें तो प्राइवेट कॉलेज से भी कर सकते हैं।
इसके सब्जेक्ट की बात करें कि एंट्रेंस एग्जाम में कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, तो इसमें जो है आपका फिजिक्स पूछा जाएगा, बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, मैथ्स हो गया, एग्रीकल्चर के भी कुछ आपके क्वेश्चन रहेंगे। तो ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कि इसके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि अगर आप bsc forestry से कर लेते हैं तो इसके बाद अगर आप आगे की स्टडी कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो आप जो है फॉरेस्ट्री में ही एमएससी कर सकते हैं, यानी कि मास्टर डिग्री भी ले सकते हैं इस फील्ड में, या फिर अगर आप रिसर्च के फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप जो है एमफिल या फिर पीएचडी इन फॉरेस्ट्री भी कर सकते हैं। तो ये आपके पास ऑप्शन है अगर आप आगे की स्टडी कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो। अगर आप bsc forestry के बाद जॉब करना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ जॉब एरिया हैं जहाँ पर कि आपको जॉब मिल सकती है, जैसे कि जूलॉजिकल पार्क में आपको जॉब मिल सकती है, वाइल्ड लाइफ रेंज में आप जॉब कर सकते हैं, रिसर्च एंड इंस्टीट्यूट में आप जॉब कर सकते हैं, आई सी एफ आर ई में भी आप जॉब कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे फील्ड है जहाँ पर कि आपकी डिमांड होती है अगर आप bsc forestry से कर लेते हैं तो। या फिर जो है आप फॉरेस्ट नर्सरीज में जॉब कर सकते हैं, नेशनल पार्क में आपको जॉब मिल सकती है, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में भी आपको जॉब मिल सकती है। तो इस टाइप के ये कुछ टॉप डिपार्टमेंट हैं जहां पर कि आपको जॉब मिल सकती है। इसके अलावा भी बहुत सारे एरियाज़ हैं जहां पर कि आप जॉब कर सकते हैं। पोजीशन की बात करें कि आप किस किस पोजीशन पे जॉब कर सकते हैं, किस किस पोस्ट पे जॉब कर सकते हैं, तो आप जो है असिस्टेंट मैनेजर बन सकते हैं, नर्सरी मैनेजर बन सकते हैं, बायोलॉजिस्ट बन सकते हैं। अगर आप टीचिंग के फील्ड में जाना चाहते हैं, आप जो है एक टीचर बनना चाहते हैं, तो फॉरेस्ट्री से बीएससी करने के बाद आप जो है टीचर भी बन सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन आपके पास होता है, आप टीचर भी बन सकते हैं या फिर माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी बन सकते हैं। इस टाइप के बहुत सारे पोस्ट होती हैं जो कि आप जॉब कर सकते हैं उस पोस्ट पे। अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ टॉप कॉलेज के बारे में कि जो है किस कॉलेज से आप जो है बीएससी कर सकते हैं फॉरेस्ट्री से। तो पहले ऑप्शन की बात करें, जो पहला कॉलेज है वो है Odisha university of agriculture and technology, जो कि अगर आप ओ यू ए टी का एग्ज़ाम देते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम, तो ये अगर क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको इस कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। दूसरे कॉलेज की बात करते हैं तो ये है institute of media management technology and agro science, जो कि आपका देहरादून में है। और अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो ये मेरिट बेस पे है, मेरिट के आधार पर जो है इस कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है। अगले कॉलेज की बात करें तो ये है आपका जवाहर नेहरू कृषि विश्वविद्यालय, जो कि अगर आप आई सी ए आर एग्ज़ाम देते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम, तो इसके थ्रू जो है आप इस कॉलेज में एडमिशन लेंगे और ये जो है आपका एमपी में कॉलेज पड़ता है। तो ये कुछ ऐसे कॉलेज हैं जहां पर कि आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ कॉलेज हैं जहां से कि आप bsc forestry से कर सकते हैं, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है, आप जो है एक बार ज़रूर चेकआउट करें।
तो इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोगों ने देखा bsc forestry क्या होता है और इसकी पूरी डिटेल्स। तो अगर आपको bsc forestry से करना है तो आप कर सकते हैं और मैंने पूरी कोशिश की है कि आपका जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए। अगर अभी आपको कुछ पूछना है, कुछ जानना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स आज की इस video में बस इतना है। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thanks for watching.